नहीं रहे नेताजी, बयासी साल की उम्र में समाजवादी नेता मुलायम सिंह यादव ने ली अंतिम सांस। नमस्कार, मैं हूं अलका झा, स्वागत है आपका Real Express पर। 10 अक्टूबर 2022 को 82 साल की उम्र में समाजवादी पार्टी के संस्थापक मुलायम सिंह यादव ने इस दुनिया को हमेशा के लिए अलविदा कह दिया है। मुलायम सिंह यादव के भर्ती होने के बाद से अस्पताल में नेताओं के मिलने का सिलसिला लगातार जारी था। रविवार को नेताजी का हाल जानने के लिए रघुराज प्रताप सिंह उर्फ राजा भैया मेदांता अस्पताल पहुंचे। वहीं इससे पहले आम आदमी पार्टी के सांसद संजय सिंह और रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह ने भी अस्पताल पहुंचकर अखिलेश यादव से मुलाकात की थी। मुलायम सिंह यादव का जन्म 22 नवंबर 1932 को इटावा जिले के सैफई गांव में हुआ था। उनके पिता सुघर सिंह यादव एक किसान थे। मुलायम सिंह यादव मौजूदा वक्त में मुलायम सिंह मैनपुरी सिटी से लोकसभा सांसद थे। उत्तर प्रदेश की राजनीति हो या देश की राजनीति, मुलायम सिंह यादव को प्रमुख नेताओं में गिना जाता था। वे तीन बार यूपी के सीएम रहे और वो केंद्र सरकार में रक्षा मंत्री भी रह चुके थे। इसके अलावा मुलायम सिंह आठ बार विधायक और सात बार लोकसभा सांसद भी बन चुके हैं। मुलायम सिंह यादव ने दो शादियां की थी। उनकी पहली पत्नी मालती देवी की मृत्यु मई 2003 में हुई। वह अखिलेश यादव की मां थी। मुलायम ने दूसरी शादी साधना गुप्ता से की। मुलायम सिंह और साधना के बेटे का नाम प्रतीक यादव। हाल ही में साधना का निधन हो गया था। मुलायम सिंह के बारे में कुछ अनकही बातें हैं जो बहुत कम लोग जानते हैं। मुलायम सिंह यादव पेशेवर रूप से पहलवान थे। उनका परिवार आर्थिक रूप से काफ़ी कमज़ोर था। उन्हें जब भी अपने गांव से बाहर कहीं जाना होता था तो किसी से साइकिल उधार लेनी पड़ती थी, क्योंकि घर का गुजारा चला चलाना भी बहुत मुश्किल होता था। उन्नीस सौ बानवे में उन्होंने समाजवादी पार्टी की स्थापना की, क्योंकि वह एक पार्टी से दूसरी पार्टी में जाने और समर्थन के लिए दूसरी पार्टियों पर निर्भर रहने से थक चुके थे। पहली बार यूपी के मुख्यमंत्री बनने के बाद उन्होंने तीन साल के भीतर अपना पद छोड़ना पड़ा, क्योंकि बाबरी मस्जिद को ध्वस्त कर दिया गया था। उन्हें मुल्ला मुलायम कहा जाता था, जैसा कि उन्होंने मुसलमानों के पक्ष में किया। उन्होंने यह कहते हुए इस्तीफा दे दिया कि वह विद्रोह से परेशान थे। विद्रोह के समय मुलायम ने सुरक्षा बलों को मस्जिदों को ध्वस्त करने की कोशिश करने वाले किसी भी व्यक्ति को गोली मारने का आदेश नहीं दिया। मुलायम सिंह यादव उन्नीस सौ छियानवे में मैनपुरी निर्वाचन क्षेत्र से ग्यारहवीं लोकसभा के लिए चुने गए थे और उन्हें संयुक्त मोर्चा गठबंधन सरकार में केंद्रीय रक्षा मंत्री के रूप में नियुक्त किया गया था। वह वर्तमान में लोकसभा में मैनपुरी निर्वाचन क्षेत्र का प्रतिनिधित्व कर रहे थे और पहले आजमगढ़ और संभल निर्वाचन क्षेत्रों का प्रतिनिधित्व कर चुके थे। वह मई 2019 में चौथी बार मैनपुरी निर्वाचन क्षेत्र से चुने गए थे। 10 अक्टूबर 2022 को 82 साल की उम्र में mulayam singh yadav शरीर की तमाम बीमारियों से लड़ाई हार गए और इस दुनिया को हमेशा के लिए अलविदा कह दिया। भगवान उनकी आत्मा को शांति दें। लेटेस्ट news के लिए जुड़े रहिए Real Express के साथ।